Hello Friends, नमस्कार, Welcome to my channel आज मैं कुछ ID वाला रोस प्लांट लोकल नर्सरी से पर्चेस किया हूँ Maximum ID वाला प्लांट लोकल नर्सरी में नहीं मिलता है मैं इस नर्सरी वाले भाईया को 15 रोस प्लांट का ओरर किया था पर मुझे ID वाला 5 ही मिल पाया यहां से आनलाइन रोस प्लांट ओरर करके बचाने में पसीना निकल जाता है पर विंटर में प्लांट को बचाने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है यह सब प्लांट मुझे राइस हस्क में लगा हुआ मिल गया छलिए देखते हैं मुझे कौन-कौन सा ID का रोस मिला है मेरा फर्स्ट रोस प्लांट का ID है Skyline यह एक Medium Yellow कलर का Estee Rose है सेकंड प्लांट का ID है Classic Beauty यह एक Pink Blend का Estee Rose है मेरा थर्ड प्लांट का ID है Moonstone यह एक White कलर का Estee Rose है और इसका Edges Pink कलर का रहता है मेरा 4th plant का иде है cream caramel यह एक ST rose है जिसमें cream color का flower में pink spot रहता है मेरा 5th plant है lsoto prince यह एक orange color का Esther rose है यह सब rose plant आपको कैसा लगा? कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ साथ यह plant सबको लगाने के लिए में 6 इंच का मिट्टी का pot लिया एज कंपेर टू प्लास्टिक पॉर्ट मिट्टी का पॉर्ट यूज करने से प्लांट का ग्रोथ बहुत बढ़िया होता है जब भी आप लोकल नर्सरी से रोज प्लांट पर्चेस करते हैं उसे सेम डे रिपोर्ट ना करें उसको मिनिमूम साथ दिन अपने गार्डेन का महौल में सेट होने दे जैसे अपना गार्डेन का रोज प्लांट में फर्टिलाजर या पेस्टिसाइड यूज करते हैं सेम इस न्यू प्लांट में यूज करें साथ दिन बाद इसको कैसे रिपोर्ट करना है इसका वीडियो में जल्दी सेयर कर दूँगा थेंक यू